Narendranath Dutta, आम भाषा में Swami Vivekananda, आज जन्मदिन है उनका, 12 जनवरी आज की तारीख है, पर 11 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी की Chicago की अपनी स्पीच से खासिया फेमस हुए। चार सौ अट्ठावन वर्ड्स की एक स्पीच, जिसको आम तौर पे कहा जाता है कि 20 घंटे चली, मुश्किल से 2 मिनट चली होगी, पर उस 2 मिनट में 2 मिनट तो केवल ताली ही थी। जब उन्होंने world Parliament ऑफ Religion को भाइयों और बहनों से संबोधित करते हुए कहा, तो 2 मिनट उस पूरे अमेरिका के उस संसद में सब ताली ही बजाते रहे। आज उन्हीं की एक बात करता हूँ, बात उनकी शिक्षा की। शिक्षा के बारे में क्या बताया? मेरा नाम मोहित अशोक है। ये नाम केवल 2 शब्द हैं जो मेरे माता-पिता ने मुझे दिए। तो आखिर मैं कौन हूँ? क्या मैं ये बॉडी हूँ, ये हाथ मैं हूँ, या ये शरीर मैं हूँ, या ये चेहरा मैं हूँ? तो मैं एक आदमी हूँ, एक व्यक्ति हूँ जो भौतिक जीव है, स्पिरिचुअल जीव है, जो आध्यात्मिक जीव है। आध्यात्म को समझना ज़रूरी है। आध्यात्म का संधि विच्छेद करें तो बनता है अध्ययन और आत्म। स्वयं का अध्ययन करना ही आध्यात्म है। दूसरा, मैं ऐसा जीव हूँ जो बौद्धिक है, जिसके पास दिमाग है, इंटेलेक्ट है। मैं सोच सकता हूँ, समझ सकता हूँ, चीज़ों का आकलन अनुमूलन कर सकता हूँ। और तीसरा, मैं भौतिक जीवन जी रहा हूँ, फिजिकल मटेरियल जीवन जी रहा हूँ। ये सारी चीज़ें जो मेरे इर्द गिर्द हैं ये भौतिक हैं। मैं इन तीन पैराडाइम में, मैं इन तीन आयामों में जी रहा हूँ और यही मेरी ज़िंदगी का सच है। इस सच को जानना ज़रूरी है कि आखिर मैं कौन हूँ। ये जानने के लिए अपनी इंटेलेक्ट का प्रयोग करना ज़रूरी है। इस भौतिक जीवन से खुद को अलग करना ज़रूरी है। इस नाम से, इस शरीर से खुद को अलग करना ज़रूरी है। इस चीज़ को जान के Swami Vivekananda को जानना ज़रूरी है। वो व्यक्ति जिसने फैनेटिज्म को सबसे दूर से नम-, नमस्कार किया, कहा कि religion में फैनेटिज्म मतलब ओवर एंथुसियाज्म या अपने religion को बड़ा दिखाने की होड़ नहीं होनी चाहिए। Religion सारे नदियों की तरह हैं जो अंत में एक सागर में मिलते हैं। ऐसे व्यक्ति के नाम पर जब हम religion को लेकर लड़ते हैं तो बहुत मजाक लगता है। हम रंगों में religion ढूंढ लेते हैं, नामों में religion ढूंढ लेते हैं, पर असल में Swami Vivekananda की जो शिक्षा है वो यही बताती है कि हम ऐसे जीव हैं जो इन तीन आयामों में जीते हैं। मेरा नाम मोहित है, कैमरे के पीछे रवि है। आज Swami Vivekananda का बर्थडे है, तो अपने आप को उनके जैसा बनाइए। नमस्कार।